दोस्तो चार सेप्टेंबर दो हजार जोबिस को जैसे ही सीबिसी ने ये सर्कुलर जारी किया तो बहुत सारी यूटिवस ने वीडियो बना दी कि पाइबिट कैंडिडेट्स के लिए सर्कुलर आ चुका है और ये वो फलाना डिकना डेट्स आ गई लेकिन दोस्तो रियालिटी किया है इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ वह फाली स्टुडेंट्स कंफ्यूज हो गए कि वही है कि मेरे दुबारा से पैक्टिकल होंगे क्या मेरे को डिली स्कूल अटेंड करने जाना पड़ेगा क्योंकि इस सरुकलर में तो कुछ ऐसा ही लिखा है टेंजन नी लेना इस वीडियो में आपको सारे डाउट्स सॉल्ब करने बाला हूँ पहली बार अगर आप आरे वरसित की प्राइब है तो तुरन सब्सक्राइब कर लो आप यह लाग प्राइब कर लो क्योंकि जैसे ही कोई निज निकल के आती है तुरन आपको वीडियो मिलेगा जैसे ही फॉर्म को आप फिल कर सकते हो बिल्कुल फ्री आपको यूट्यूपर आपको सिखाऊंगा मॉबाइल से कैसे फिल करेंगे, लैप्टॉप से कैसे करेंगे, कंप्यूटर से कैसे करेंगे सारी चीज आपको फ्री आपको यूट्यूपर में आपको दूँगा ठीक है तो इसलिए बोलो सब्सक्राइब कर लो रही बाद इस सर्कुलर की तो बहुत ध्यान दे, देखो भाईया यह जो सर्कुलर है, यह सभी स्कुल्स के प्रिंसिपल्स को भेजा गया है, ठीक है जो सीवेफी के है, सब्जेक्ट में देखो क्या लिखा है सब्मिशन ओफ लिष्ट ओफ कैंडिडेट LOC for class 1012, examination 202425 क्या यहां पर कहीं private candidates की कुछ बात की जारी है सर, यहां पर LOC की बात की जारी है किसकी? LOC LOC means list of candidates, यह सम्मिट होती है ठीक है, हर साल होती है ठीक है, private candidates की बात रही जहां तक उन्हें के लिए इसमें क्या है उसमें आपको बता देता हूँ इसमें basically है यह कि schools वाले होते है हर बार students की list बेसते है ठीक है, जिनको भी board exam देना होता है तो इसमें बस यह चीज़ लिखी है कि वो start हो रहा है ठीक है, उसके अलावा नाम बगएरा है बच्चे का डेटो बर्थे, वो एकदम साही से fill करना है इसकूल वालों को, otherwise वो change नहीं होगा वो साही चीज़ में लिखी है रही बाद private candidates वालों की compartment बगवरा वाले students की, उनका क्या है उनका वैसे में कुछ खास तो नहीं है यह fees बगरा लखी है, ठीक है देखो, एक चीज़ में पहले एक लिए कर देता हूँ जितने भी student TV देख रहे न जिनकी compartment आई है या फिर, जिनका essential repeat आया हुआ है ठीक है, या किसी को improvement देना है ठीक है तो उनके लिए अभी separate circular आएगा यह schools वालों के लिए है, regular candidates वालों के लिए है लेकर private candidates वालों के लिए भी थोड़ा सी information है, थोड़ी सी ठीक है, बोग यह information है, मैं आपको बता देता हूँ confused कहां हो रहे हैं बच्चे, क्या school द्वारा जाना पड़ेगा देखना यहाँ पर बहुत ध्यान से यहाँ पर देखना क्या CBFC वाले यहाँ पर ध्यान ते देखना क्या बोलना है CBFC वाले देखो क्या बोलना है categories of students appearing through schools schools से कौन कोन students appear कर सकते हैं तो पहला तो देखो regular candidates हैं जो first time board exam देने वाले हैं class 10th का या फिर 12th का तो बोग तो eligible हैं, समझ में आता है लेकिन तो already कर चुके हैं है ना उनका क्या, देखो दूसरा category लिखा है fail या फिर essential repeat ठीक है, अब देखना है यहाँ पर क्या लिखा है, CBFC ने clear बोला है मैं आपको short में बता रहा हूँ, जाद आपको समय बिलकुल बरबाद नहीं करूँगा पहला point यह बताया है CBFC ने, कि जो students fail है या जिनकी essential repeat आई हुई है तो वो चाहे तो as a private candidate apply कर सकते हैं, या फिर चाहे तो as a regular candidate भी apply कर सकते स्कूल से ठीक है, दोनों option है सर आपके पास अगर आपकी essential repeat आई है, आप fail हुए आपके पास एक option है regular candidates regular candidate बनके जाओगे अगर सभी subject exam आपको देने पड़ेंगे और आपको attendance भी वो school में maintain करने पड़ेंगी और शाथी साथ आपको practical भी दुबारा देने पड़ेंगे, दूसरा option है आपके पास या फिर या आप चुसको लो कि आप private candidate का form fill करो, अगर आप private candidate अप्लाई करते हो, SN से repeat है तो आपके practical के marks carry forward होगे, ठीक है वो अभी आएगा सारा tension नहीं लेना है, ठीक है, दूसरा circular आएगा उसके regarding, तो आपके हाथ में है school जाना चाते हो कि नहीं, जाना चाते हो तो regular candidates के लिए आपको apply करना पड़ेगा, school में जाके, ठीक है, तो school वाले उसको form fill करेंगे, फिर आप Delhi school जाओ पड़ेगा, private candidate आपको apply करना है, तो आप खुद से online कर सकते हैं, हमसे करा सकते हैं, ठीक है, online अभी उसके लिए आएगा सारी चीज़, बस यही सारी information है, उसके लाबब जो improvement वाले students हैं, वो भी apply कर सकते हैं, और एक चीज़ बता दूँ, काभी सारी student ऐसे हैं, जिनकी आईए compartment, ठीक है, एक subject में, दो subject में, ठीक है, तो उनके लिए भी private candidate वालों के लिए, दूसरा form आएगा, ठीक है, क्या आएगा, दूसरा form, उसका circular भी separate आएगा, इस circular में कुछ खास information है नहीं, और बहुत circular कब आएगा, बता देता हूँ, आज आ सकता है, आज 6 तारीके, आज आ सकता है, कर ला सकता है, दो-तिन दिन के अंदर अंदर आज आएगा, इनफेक्ट आज ही आ सकता है, बहुत ही ज़्यादा chances है, तो इसे circular से आपका कुछ खास लेना देना था नहीं बसे है, ठीक है, बट मेरे को लगा वीडियो बना देना चाहिए, ठीक है, देखो forms कर आएंगे, मैं आपको clear कर देना चाहता हूँ, आप मान के चलो कि 15 September तक आपके forms आ जाएंगे, ठीक है, और लगवक एक महीने त सकते हैं, बट मुझे लग रहा है, आज ही आज आएगा, या फिर कल तक आजाएगा, ठीक है, तो बिल्कुल टेंस नहीं लेना है, हरस्त की पड़ाई को आपको तुरहन सब्सक्राइब कर लेना है, बैल आइकन को पेस कर लेना है, कोई भी official news निकल कर आएगी, तुरहन आएगे, कैसे फिल करना, A to Z सारी चीज आपको लाइफ सिखाई जाएगी, बिल्लकुल, free of cost, ठीक है, इसलिए बोल लो, सब्सक्राइब कर लो, बैल आइकन को पेस, मिलता आपको अगली वीडियो में, ठील लेन टेक क्या वावाए, और कुछ डावड़ों कूस्ट आओ, अपनी जब कॉमेंट कर सकते हैं,